चुनावी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए ETV Bharat की टीम आज अब मजदूरों के बीच पहुँची है। फिरोजाबाद में करीब चार लाख मजदूर हैं जिनकी रोटी रोजी कांच कारोबार से चलती है। इनकी भी तमाम समस्याएँ सरकारों ने इनके लिए क्या काम किया है, इन पर इनसे बात करेंगे। कुछ मजदूर अब मेरे साथ हैं, मजदूर नेता भी मेरे साथ हैं, उनसे बात करेंगे कि आखिर पाँच साल जो योगी सरकार के रहे उसमें इनके लिए कितना काम हुआ, जो स्थानीय जनप्रतिनिधि थे उन्होंने क्या इनके लिए हक के लिए कितनी मांग उठाई, कितना इनका काम किया। मेरे साथ मजदूर नेता हैं, कुछ मजदूर भी हैं, उन सबसे बात करेंगे। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम रामदास मानव है, कांच एवं चूड़ी मजदूर सभा का मैं महामंत्री हूँ।
आप बताइए कि पाँच साल में कितना काम सरकारों ने आपके लिए किया है, कितना स्थानीय जनप्रतिनिधियों ने किया है?
देखिए, फिरोजाबाद के कांच एवं चूड़ी उद्योग में कार्यरत जो मजदूर हैं, इनके लिए सरकार ने अभी एक शासनादेश लागू कर दिया, लेकिन उस शासनादेश का ज़मीन पर धरातल पर नहीं उतरा है। विधायक जी ने बहुत लंबी चौड़ी डींगे मार दी और ये प्रचार किया गया कि हमने ये शासनादेश लाए हैं, लेकिन आठ महीने होने के बाद भी आज तक किसी भी मजदूर को शासनादेश के अनुसार मजदूरी का पालन नहीं हुआ। यहाँ तक कि जिला मजिस्ट्रेट ने भी एक आदेश पारित किया, उसका भी आज तक फिरोजाबाद के किसी भी उद्योगपति ने पालन नहीं किया। ये सबसे बड़ी विडंबना की बात है।
तो क्या क्या होना चाहिए था?
जो शासनादेश है, सरकार ने कोई आदेश किया है, उसका इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, जिससे और इससे पहले जो भी हमारे आपस के भी समझौते हुए हैं उनमें से किसी भी समझौते का उल्लंघन नहीं हुआ। ये तो केवल एक सरकार ने आदेश कर दिया और इसका पालन नहीं होना, इससे ज़्यादा हमारे लिए विडंबना की बात क्या है।
भैया भैया आपका नाम क्या है?
इसके साथ साथ मैं आपको
जयवीर सिंह।
जयवीर सिंह जी, क्या मांगे हैं आपकी, क्या समस्या है आप लोगों की?
हम लोगों की मांग है तो ये तीन हज़ार रुपये तोड़े के हिसाब से रेट होना चाहिए। प्रति तोड़े पर चौदह लीटर पर एक लीटर तेल होना चाहिए। वो हम लोगों को नहीं दिया जा रहा है। अगर हम लोग वहाँ बोलते हैं तो वो लोग हमारा काम बंद कर देते हैं। अभी भी बंद है। जब लो जब से हड़ताल हुई थी तब से हम लोगों को अभी भी काम नहीं दिया गया।
अच्छा, आप बताइए, ये आप पाँच साल में आपके लिए कितना काम हुआ है?
जी, हमारे लिए तो कोई काम नहीं हुआ सर। हमने यानी बारह दिन का धरना ऐलान नगर की पुलिया पर दिया। सदर विधायक माननीय मनीष असीजा जी हमसे वादा करके गए कि हम तुम्हारा ये काम पूरा शासनादेश का आदेश पूरा कराएँगे। उन्होंने अभी तक तो कोई नहीं किया। और हमने साइकिल यात्रा भी लखनऊ में चार एक हफ्ते के लिए हम चार पाँच लोगों ने हैं हमने एक दिन का लखनऊ कानपुर में धरना भी दिया, फिर लखनऊ भी गए।
केशव प्रसाद मौर्य से मिले, यानी हमारा कोई शंका का समाधान निदान हो, पर वहाँ तक अभी तक कोई हमारा निदान नहीं हुआ। अब यानी यहाँ के जो यानी सरमाएदार हैं वो हमको मुट्ठी में दबाए हुए हैं और कहीं पच्चीस सौ की रेट दे रहे हैं, कोई चौबीस सौ की दे रहे हैं, कोई बाईस सौ की दे रहा है और उसमें तेल भी नहीं दे रहे। तीन।
आप आप बताइए, पिछले पाँच साल में सरकार ने आपके लिए क्या किया है, क्या आपकी मांगें थी?
सरकार ने 6 मई को एक शासनादेश जारी किया। विधायक जी ने डींग मार के कह दिया कि ये शासनादेश हम लोग लाए हैं, लेकिन फिरोजाबाद में चार प्रतिनिधि विधायक सत्ता पक्ष के हैं, एक सांसद जी हैं, लेकिन ये जब लाए क्योंकि विधायक जी चार से दस फैक्ट्रियों खुद पार्टनर हैं, इसलिए वो इस जियो को खुद लागू नहीं होने देते, क्योंकि अगर ये लागू होगा विधायक जी की फैक्ट्रियों में खुद देंगे नहीं। विधायक जी अगर चाहते हैं तो अपनी फैक्ट्रियों में खुद लागू कराएं और मजदूर को पैसा दें। तीन हज़ार की जब रेट हुई है, तेल दिया गया है, दस बिंदुओं का हमारे डीएम साहब ने आदेश किया, उसका आज तक कोई पालन नहीं हो रहा, क्योंकि इनका इतना दबाव है, जनता इतनी त्रस्त है इनके दबाव से कि मजदूर त्राय त्राय कर रहा है।
अच्छा, आप बताइए कि क्या आपकी मांगें थी, क्या आपकी समस्या है जिनका समाधान नहीं हुआ? और सरकार तो बड़ी बड़ी बातें करती है कि मजदूरों के लिए बहुत काम हुए, आपकी नज़र से क्या हुआ है?
जब से यहाँ के प्रतिनिधि हैं, जो भी हमारी मांग आती है, हमारे श्रमिक नेता रामदास मानव जी हमारी आवाज़ उठाते हैं तो बीच में टांग फंसा देते हैं विधायक जी। विधायक जी का कहना है कि मुझे कुर्सी दो, मैं तुम्हें मजबूरी दूंगा, मैं मुझे कुर्सी दो और तुम्हें सताऊंगा। उन्हें ये कसम खा ली इस बात की कि चूड़ी जुड़ाई मजदूर अगर खुशहाली से खाने लगेगा तो उन्हें सबसे बड़ा पीड़ा और दुख होगा, क्योंकि सरमाएदार हैं ना, उनका पेट भर रहे हैं। सरमाएदारों की अभी जितने समझौते होते हैं कि कोरोना का समझौता हो रहा है और जी माननीय विधायक जी की जेब में जा रहा है इलेक्शन, इलेक्शन के लिए।
तो कुल मिलाकर के सरकार का दावा जो भी हो, लेकिन मजदूर कितने संतुष्ट हैं ये अभी आपने खुद सुन लिया। कुल मिलाकर जरूरत इस बात की है कि सरकार इनकी मांगों पर गंभीरता से गौर करे। मैं अरविंद शर्मा, ETV Bharat, फिरोजाबाद।